हर हर महादेव सभी को। सो आज ये class 10th maths sample paper का क्वेश्चन नंबर 36, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है PYQ का क्वेश्चन है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। इसको ध्यान से समझिए, कोई डाउट आता है तो प्लीज़ आप मुझे जो है कमेंट में पूछ सकते हो या आपको हमारा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन दिया है वहाँ पे भी आके पूछ सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, हो सके तो अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि two schools P and Q decided to award prize to their students for two games of hockey rupee X per student and cricket rupee Y per student. School P decided to award a total of rupee 9,500 rupee, मतलब P जो स्कूल है ना उसने रुपी 9,500 रुपी जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए एज ए प्राइज मनी, ठीक है, for the two games to 5 and 4 students. तो देखो यहाँ पे respectively लिखा है स्टूडेंट्स, respectively. Respectively मतलब क्या हुआ, पहले यहाँ पे hockey का बात करी गई है तो hockey में एक्स रुपी पर स्टूडेंट दिया गया है और क्रिकेट के अंदर वाई रुपी पर स्टूडेंट दिया गया है। तो hockey वाले कितने स्टूडेंट्स हैं, 5, और क्रिकेट वाले कितने हैं, 4 स्टूडेंट्स। तो इन स्टूडेंट्स को मिला के उन्होंने 5 और 4 9 स्टूडेंट्स को मिला के उन्होंने दिए 9,500 रुपये। अब इसी तरह से आगे बढ़ते while school Q decided to award rupee 7,370 for the two games to 4 and 3 student, मतलब 4 hockey से हैं एंड 3 जो है क्रिकेट से हैं students respectively. Okay, now based on the above information answer the following questions. अब इस इंफॉर्मेशन पे अपने कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन क्वेश्चंस का अपने को करना है आंसर, ठीक है। अगर वो आंसर अपन सही करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर गलत करते हैं तो फिर अपन जो है मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है। तो अभी इस इंफॉर्मेशन को अपने को ध्यान से पढ़ना है। पहला जो क्वेश्चन है वो दिया गया है, represent the following information algebraically in terms of x and y, ठीक है। ये जो सिचुएशन अपने को दी गई है, इंफॉर्मेशन अपने को दी गई है, इसको एक्स एंड वाई की फॉर्म में अपने को रिप्रेजेंट करना, मतलब इक्वेशन अपने को बनानी है। अब देखो जैसा कि अपने को पता है कि एक स्कूल तो है P और एक स्कूल है अपने पास में Q, okay. अब यहाँ पे अपने को पहले एक इन्फॉर्मेशन दी गई थी कि hockey के जो स्टूडेंट्स हैं ना उनको एक्स रुपी पर स्टूडेंट दिया जाता है, ठीक है, एक्स रुपी पर स्टूडेंट दिया जाता है। एंड जो भी क्रिकेट के जो स्टूडेंट्स रहते हैं, क्रिकेट वालों को कितना दिया जाता है, वाई रुपी पर स्टूडेंट दिया जाता है, ओके। अब यहाँ पे P के अंदर जो है टोटल मनी जो डिस्ट्रीब्यूट हुई थी वो थी 9,500 रुपी, ठीक है, टोटल। और यहाँ पे hockey से जो है बच्चे कितने विन हुए थे यहाँ से, hockey और क्रिकेट दो चीज़ें, तो hockey में यहाँ पे हुए थे 5 एंड क्रिकेट में 4। तो यहाँ पे लिख लिया अपन ने hockey से 5 एंड क्रिकेट से 4। अब इसी तरह से यहाँ पे, तो यहाँ पे टोटल Q के अंदर जो टोटल प्राइस मनी थी वो थी 7,370 रुपी टोटल प्राइस मनी। और यहाँ पे hockey से कितने स्टूडेंट आए थे, 4 एंड क्रिकेट से आए थे 3। एक बार देख लेते हैं, क्रॉस चेक कर लेते हैं।
hockey से 4 एंड क्रिकेट से 3। तो अब अपने को यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिया गया कि hockey में एक्स रुपी पर स्टूडेंट मिलेगा और क्रिकेट के अंदर वाई रुपी पर स्टूडेंट मिलेगा। तो इस P स्कूल के अंदर जो इक्वेशन बनेगी वो क्या बन जाएगी, टोटल मनी तो है 9500, तो 5 स्टूडेंट यहाँ पे हैं तो hockey के 5 स्टूडेंट हैं और एक स्टूडेंट को अगर एक्स मिलता है तो यहाँ पे टोटल 5 स्टूडेंट को मिल जाएगा, 5x मिल जाएगा। प्लस क्रिकेट के अंदर 4 स्टूडेंट्स है और 4 में वाई जो है पर स्टूडेंट को मिलता है, तो 4 को कितना मिल जाएगा, 4y and is equal to में टोटल जो एड होगा वो हो जाएगा 9500, क्योंकि टोटल प्राइस मनी कितनी है लेके आए सभी मिलके 9500। तो ये तो हो गई अपने पास में इक्वेशन नंबर 1। ठीक है, अब अपन बनाते हैं इक्वेशन नंबर 2 स्कूल Q के लिए। तो स्कूल P के लिए हो गई ये इक्वेशन, अब ये स्कूल Q के लिए बनाएंगे अपन। तो यहाँ पे स्कूल Q में टोटल प्राइस मनी 7370 एंड 4 दिए हुए अपने को hockey के और 3 अपने को दिए हैं क्रिकेट के। तो यहाँ पे 4x plus 3y is equal to हो जाएगा 7370 रुपी। ओके, तो ये हो गई अपने पास में इक्वेशन नंबर 2। तो फर्स्ट एंड सेकंड इक्वेशन अपने पास में आ चुकी हैं अबव इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो पहला पार्ट पे अपने को सिर्फ इक्वेशन फाइंड आउट करने का बोला था, जो कि अपन ने फाइंड आउट कर दी। इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2 इसको नाम दे देंगे। ठीक है, नाम अपन सोल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 2, इसका सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट में what is the prize amount for hockey. तो अपनों को hockey के लिए जो prize amount है वो फाइंड आउट करना है। मीन्स क्या है, अपने को x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ठीक है, x रुपी पर स्टूडेंट दिया गया था hockey के अंदर, तो x की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है। अब x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए अपन क्या करेंगे कि x की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं अपन, y की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं अपन x की टर्म के अंदर, और फिर उसको पुट कर देते हैं इक्वेशन नंबर 1 में, या इक्वेशन नंबर 1 को अपन y की वैल्यू को x की टर्म में फाइंड आउट कर लेते हैं और उसको पुट कर देते हैं अपन इक्वेशन नंबर 2 के अंदर। एक तो मेथड ये है सब्स्टिट्यूशन मेथड वाला। एक मेथड ये हो सकता है कि अपन y को एलिमिनेट कर दें। ठीक है, तो एलिमिनेट करने के लिए यहाँ पे 4y है, यहाँ पे 3y है, तो अपन क्या करते हैं कि इस इक्वेशन को मैं 3 से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ पूरी इक्वेशन को, और इस इक्वेशन को मैं मल्टीप्लाई करवा देता हूँ 4 से, तो ये भी 12y हो जाएगा, ये भी 12y हो जाएगा। फिर एक इक्वेशन को दूसरी इक्वेशन से माइनस कर देंगे, तो 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये इक्वेशन हो जाएगी 15x plus 12y is equal to, यहाँ पर है 9500, तो 9500 को अपन मल्टीप्लाई कराएंगे कितने से, 3 से, तो मल्टीप्लाई 3 करेंगे तो ये हो जाएगा 28,500। ठीक है, ये आ गई इक्वेशन नंबर 1 अपनी 3 से मल्टीप्लाई करने के बाद में। फिर इक्वेशन नंबर 2 को मल्टीप्लाई करवाएंगे, यहाँ पर आ जाएगा 16x plus 12y is equal to, अब इसको 7,370 से मल्टीप्लाई करवाएंगे 4 को, तो ये आ जाएगा अपने पास में 29,480 रुपी। ठीक है, अब यहाँ पे ये इक्वेशन नंबर 2 आ गई, ये इक्वेशन नंबर 1 आ गई। अब इन दोनों इक्वेशन में से अपन क्या करेंगे, इसको नाम दे दिया अपने सपोज फर्स्ट, इसको दे दिया अपने सेकंड, क्योंकि ये फर्स्ट इक्वेशन की है, ये सेकंड इक्वेशन की है। अब देखो यहाँ पर ना, यहाँ पर एक 12y, यहाँ पे भी 12y, तो एलिमिनेट हो सकता है। तो अपन क्या करेंगे, सेकंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को माइनस कर देंगे, वो ओपन कर लेते हैं अगले पेज पे। तो यहाँ पे लिख दिया अपन ने second equation minus first equation. अपन यहाँ पे इसको कर रहे हैं किस मेथड से, बाई एलिमिनेशन मेथड। जब आप इसको सोल्व करते हो तो जो भी मेथड से आप सोल्व करते हो वो भी आप जरूर लिख देना। ठीक है, ये जो है ये कहाँ पर लिखना है, ये आपको मेथड से पहले लिखना है, यहाँ पर बाई एलिमिनेशन मेथड यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे लिख देना। तो यहाँ पर पहले सेकंड में से माइनस कर रहा तो 16x plus 12y is equal to 29,480 and second equation, first equation क्या थी, 15x plus 12y is equal to 28,500। ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं, यस सेम इक्वेशन है। अब माइनस कर रहे हैं अपन तो साइन चेंज हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा माइनस, तो 16x minus 15x हो जाएगा x, 12y minus 12y cancel हो जाएगा, is equal to 29,480 में से अपने को माइनस करना है 28,500। सो 0 माइनस 0 हो जाएगा 0, 8 माइनस 0 हो जाएगा 8 एंड 4 माइनस 5 होगा नहीं, तो ये वहाँ पे 4 हो जाएगा 14, 14 माइनस 5 कितना हो जाएगा 9, यहाँ पे 8 बज गया तो 8 माइनस 8 0, 2 माइनस 2 0, तो ये हो गया 980। It means x is equal to हो गया 980 रुपी। इसका मतलब क्या हुआ कि जो hockey के जो भी पर स्टूडेंट्स होंगे उनको 980 रुपी मिलेगा। This is the answer for second part. ठीक है, सेकेंड पार्ट का ये आंसर हो गया अपना यहाँ से। ठीक है, यहीं से मान सकते हो आप इसको, यहाँ से ही कर सकते हैं। सेकेंड इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन आ गई थी अपने पास में, इसके बाद में ये सेकेंड पार्ट का सोल्यूशन यहाँ पे हो गया। अब अपन करेंगे थर्ड पार्ट को सोल्यूशन। थर्ड पार्ट में अपने को क्या दिया है, जो कि और के बाद वाला है B part, prize amount on which game is more and by how much. So इसमें अपने को बोला गया है कि prize amount on which game is more and by how much, तो किस गेम के अंदर जो है ज़्यादा अमाउंट मिला है और वो भी कितना ज़्यादा मिला है ये फाइंड आउट करना है। इसका मतलब क्या है कि अब अपने को y का वैल्यू भी फाइंड आउट करना है। तो देखो अपने पास में x का जो वैल्यू है वो 980 आ गया, तो y का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए अपन क्या करेंगे, किसी भी एक इक्वेशन के अंदर अपन x का वैल्यू पुट कर देंगे, या तो फर्स्ट में या सेकंड में, किसी में भी। तो यहाँ पे कर लेते हैं अपन। तो मैं ऐसा करता हूँ कि फर्स्ट इक्वेशन में अपन वैल्यू पुट कर देते हैं इस वाली इक्वेशन के अंदर। तो यहाँ पे x की वैल्यू पुट करेंगे तो ये जगह 5x था, तो 5 मल्टीप्लाई 980 प्लस 3y, ठीक है, सॉरी 4y, तो ये हो जाएगा 4y is equal to 9500। So 5 multiply कर देंगे अपन 980, ठीक है। सो 5 मल्टीप्लाई 980 हो जाएगा 4900 plus 4y is equal to 9500। So 4y is equal to हो जाएगा 9500 माइनस 4900। ओके, सो अपन 9500 में से माइनस कर लेंगे 4900 को, सो 0 0 0 हो जाएगा, 15 माइनस 9 6 हो जाएगा एंड 8 माइनस 4 4, तो ये हो गया 4y is equal to 4600, ठीक है। सो y की वैल्यू इधर फाइंड आउट कर लेते हैं, y is equal to हो जाएगा 4600 डिवाइडेड बाई 4, सो 4 1 या 4, 4 1 या 4, रिमाइंडर 2, 4 5 या 20 एंड 0, सो 1150। तो यहाँ पर अपने पास में आ गया y का वैल्यू 1150। तो अब अपन यहाँ पे देख पा रहे कि यहाँ पर जो वाई स्कूल सॉरी जो क्रिकेट के जो स्टूडेंट्स हैं उनको पर स्टूडेंट जो है वो पैसा ज़्यादा मिलता है, ठीक है। कितना ज़्यादा मिलता है, तो how much कितना ज़्यादा मिलता है यह फाइंड आउट करने के लिए अपन क्या करेंगे, अपन 1150 में से माइनस कर देंगे 980 को, तो कितना जाएगा 0 माइनस 0, 15 माइनस 8 7, यहाँ पे बच जाएगा 0, तो 0 10 हो जाएगा, सो 10 माइनस 9 10 माइनस 9 1, तो 170 रुपी जो है वो ज़्यादा मिलते हैं क्रिकेट वालों को, ठीक है। ये आ गया अपना थर्ड पार्ट का आंसर। अब अपन इसके नेक्स्ट पार्ट का करेंगे जो कि बी पार्ट का सेकंड पार्ट है, थर्ड वाला। ये इसमें लिखा है what will be the total prize amount if there are 2 students each from 2 games. So देखो ये जो क्वेश्चन है ना, ये तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि अगर हर गेम में से 2 स्टूडेंट्स हो तो जो टोटल प्राइज मनी है वो कितनी होगी। तो हर गेम में से 2 स्टूडेंट्स, तो अपने पास में एक्स का वैल्यू भी है, वाई का वैल्यू भी है, ठीक है। एक्स का वैल्यू कितना आया था अपने पास में, एक्स का वैल्यू आया था अपने पास में 980 मीन्स hockey का, ठीक है, और वाई का वैल्यू आया था अपने पास में 1150 मीन्स क्रिकेट का। <coughs> अब देखो मान लो कि अपने पास में hockey से भी 2 स्टूडेंट्स हैं और क्रिकेट से भी 2 स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो अब total prize money find out करना है अपने को, तो यहाँ पे लिख देंगे अपन total prize amount for 2 student each for 2 game, तो ये हो जाएगा अपने पास में 2 मल्टीप्लाई एक्स, क्योंकि 2 स्टूडेंट्स हैं और एक्स जो है वो प्राइज मनी है, प्लस 2 मल्टीप्लाई वाई, क्योंकि 2 स्टूडेंट्स हैं और वाई जो है वो प्राइज मनी है क्रिकेट के लिए। अब दोनों जगह से 2 कॉमन आ रहा है तो 2 मल्टीप्लाई X plus Y हो जाएगा, ठीक है। तो अपन इसको यहाँ पे x और y की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो x की वैल्यू है 980 प्लस 1150। अब इन दोनों को ऐड कर देते हैं अपन 980 और 1150 को, तो कितना जाएगा 2 मल्टीप्लाई 2130 रुपी, ठीक है। अब 2130 को मल्टीप्लाई कर देंगे 2 से, तो ये जाएगा 4260 रुपी। तो अगर दो दो स्टूडेंट्स होते हैं दोनों गेम में से, तो उसके लिए टोटल प्राइस मनी कितनी हो जाएगी, 4260 रुपी। ओके स्टूडेंट, तो ये आ गया इसका आंसर। अब इसी क्वेश्चन में से अगर आपको कोई भी क्वेरी या कोई भी कन्फ्यूजन्स वगैरह हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो का, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, Har Har Mahadev. And please video को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। Bye bye.